अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी अफ़गानी chicken malai kofta की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, एकदम restaurant style बनाएंगे, बल्कि रेस्टोरेंट से भी बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगा और टेस्ट में एकदम बेस्ट होगा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो अफ़गानी chicken malai kofta बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम चिकन लिया है। यहाँ पर मैंने थाई के पीसेस लिए हैं। थाई के पीसेस से कोफ्ते जो है एकदम सॉफ्ट बनते हैं। आप ब्रेस्ट के पीसेस भी ले सकते हैं, बोनलेस है। अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया था और ड्राई कर लिया है। चिकन में पानी नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी। अब एक चॉपर लेना है और इसमें ऐड करना है हमें दो हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ का प्याज इस तरह से कट करना है, ये ऐड कर देंगे। दो ब्रेड स्लाइसेस जिसके छोटे छोटे पीसेस से इस तरह से तोड़कर इसमें ऐड कर देना है। अब इसको करना है हमें ग्राइंड। तो यहाँ पर देखिए हमने इस तरह से ग्राइंड कर लेंगे और कीमे में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अगर पानी रह गया तो कोफ्ते टूटने का डर रहता है। अब देखिए इसको हमने ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें जाएगा चिकन। तो हमने देखिए इस तरह से छोटे छोटे पीसेस थे तो ये ऐड कर देंगे। कुछ पाउडर मसाले जाएंगे, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून काली मिर्ची कुटी हुई, वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर। तो ये सभी पाउडर मसाले जाएंगे। यहाँ पर मैंने चिली फ्लेक्स का यूज़ किया है क्योंकि ये तीखा नहीं होता। और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। और अब यहाँ पर ऐड करेंगे वन टेबल स्पून प्योर घी। इसको कवर कर कर एकदम इसका फाइन कीमा बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आप कीमा ले रहे हैं ऑलरेडी कुटा हुआ तो इसमें सभी मसाले ऐड कर लें और फिर इसको मिक्स कर लें। तो देखिए हमने एकदम फाइन सा कीमा बनाकर तैयार कर लेंगे। ये कीमा बनकर हो गया है तो एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे इसको। ये देखिए एकदम बारीक सा कीमा बना है। तो अब इसको कोफ्ते तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है या फिर पानी लगा लें, इस तरह से इसकी बॉल्स बनाकर तैयार कर लें। तो देखिए यहाँ पर हमने ये कोफ्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप इसको फ्रिज में रख दीजिए थोड़ी देर के लिए, तब तक हम इसकी ग्रेवी का ग्रेवी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पैन रख लिया है और यहाँ पर मैं अगारो का Hard Anodised Pan यूज़ कर रही हूँ, फ्राइंग पैन। अगर आप इस पैन को परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें तीन से चार टेबल स्पून ऑयल ऐड कर लिया, ऑयल को गर्म कर लेंगे। अब कुछ खुशबू कुछ खुशबू वाले मसाले ऐड करेंगे। चार हरी इलायची, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक जावित्री का फूल ये ऐड कर देंगे। हल्का सा क्रैकल होने देना है। तो देखिए हल्के से ये क्रैकल हो चुके हैं। फ्लेम को हमने हाई रखा हुआ है। और यहाँ पर देखिए हमने तीन बड़े साइज़ के प्याज लिए थे जिसको इस तरह से रफली चॉप कर लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। इसको हल्का सा हमने सॉफ्ट करना है, तो एक मिनट के लिए पका लीजिएगा। एक मिनट हो चुका है, हाई फ्लेम किया हुआ है। और अब इसमें ऐड करेंगे हम हरी मिर्च, दो हरी मिर्च इस तरह से कट कर कर ऐड कर देनी है। और दस ले लें काजू, यहाँ पर मैंने टुकड़ी वाले लिए हैं, साबुत लेना है तो दस ले लें और ये ऐड कर दें। हल्का सा दो से तीन मिनट इसको पकाना है। ये देखिए तो यहाँ पर हमने दो से तीन मिनट पका लिया है, फ्लेम को बंद कर दिया, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम कोफ्ते फ्राई करेंगे। तो एक पैन ले लें, इसमें ऑयल ऐड कर लें।
क्योंकि हमने फ्राई करना है तो ऑयल की कोई क्वांटिटी नहीं है, इसमें जितना चाहें उसमें उतना ऑयल ऐड कर सकते हैं जितना इसमें फ्राई हो जाए। ऑयल गर्म हो चुका है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट होना चाहिए। अब इसमें कोफ्ते ड्रॉप कर देंगे, लो को आ, फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इस तरह से हमने इसमें कलर ले लेना है। तो एकदम से बहुत इसको कुक नहीं करना है, इस तरह से कलर आ जाए, एक से दो मिनट पकाइए, तब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि बाद में ग्रेवी के साथ कुक होंगे। तो देखिए अब यहाँ पर एक मिक्सी जार ले लिया है, कोफ्ते फ्राई हो चुके हैं, इसको साइड कर दिया है और ये हमारा मसाला ठंडा हो चुका है तो इसको मिक्सी जार में ऐड कर देना है। इसमें वन टेबल स्पून मगज़ ऐड कर दें, यानी खरबूजे के बीज, और हाफ कप इसमें पानी ऐड कर लें। आप इसकी जगह दूध भी ऐड कर सकते हैं पानी की जगह। अब इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए ये फ़ाइन पेस्ट बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब इसको साइड कर देंगे। यहाँ पर हमने एक कढ़ाई रखी है ग्रेवी बनाने के लिए। इसमें ऐड करेंगे ऑयल, तीन से चार टेबल स्पून ऑयल, जिसमें हमने कोफ्ते फ्राई किए थे वही ऑयल यूज़ किया। आप इसको छान कर भी यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून बटर ऐड कर दिया है, दो हरी इलायची, एक तेज़पत्ता और आधा इंच का दालचीनी का टुकड़ा। तो इनको क्रैकल कर लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है, फ्लेम को लो टू मीडियम रखिए। और अब इसमें ऐड करना है हमें अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून। हल्का सा इसको पकाना है ताकि इसका रॉ फ्लेवर निकल जाए। तो देखिए एक मिनट हमने अदरक लहसुन के पेस्ट को इस तरह से पका लिया है। और अब जो ग्रेवी बनाई थी हमने वो ऐड कर देंगे, जो पीस कर रखी हुई थी। और इसको हमने मिक्स करना है, इसमें कुछ पाउडर मसाले जाएंगे। फ्लेम को लो कर दीजिए। तो हाफ टी स्पून यहाँ पर मैंने पीली मिर्च का पाउडर लिया है, आ, क्योंकि दखनी मिर्च का पाउडर जाता है वो नहीं है तो आप ये ले सकते हैं। हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर। तो ये चला जाएगा क्योंकि इसमें कोई लाल मिर्ची वगैरह नहीं जाएगी, वाइट ग्रेवी है तो यहाँ पर पीली मिर्च ले सकते हैं या फिर आपके पास दखनी मिर्च का पाउडर है तो वो ले सकते हैं इसकी जगह। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, फ्लेम को लो कर दीजिए और इसका जो इसको पकने के लिए छोड़ दीजिए जब तक कि इसमें ऑयल सरफेस पर ना आ जाए तब तक पकाना है। बीच बीच में आप इसको चलाते भी रहिए ताकि हमने इसमें काजू वगैरह ऐड करी है तो वो बॉटम पर लगने का डर रहता है। ये देखिए ऑयल ऊपर आ चुका है, ग्रेवी यहाँ पर पक गई है। तो अब इसमें ऐड करेंगे दही। तो हाफ कप हमने दही ले लिया है, सौ ग्राम दही ले लीजिए, थोड़ा सा फेंट कर लीजिए। तो दही ऐड करने के बाद इसको हमने हमने मिक्स करना है, फ्लेम को लो टू मीडियम रखिए और इसको एक बार फिर से हमने ऑयल सेपरेट होने तक पकाना है। इस तरह से देखिए ऑयल फिर से सेपरेट हो गया है, मिक्स करेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है हमने। अब इसमें जाएगी क्रीम। तो यहाँ पर हमने हाफ कप दूध की मलाई ले ली है, थोड़े से दूध के साथ ले लीजिए दूध की मलाई, या फिर आप फ्रेश क्रीम ले रहे हैं अमूल की या कोई भी तो वो ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर अच्छे से देखिए एक से दो मिनट और पका लिया है हमने इसको, थोड़ा सा ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब इसमें कोफ्ते ऐड कर देंगे जो हमने बनाकर रखे हुए थे फ्राई कर कर। तो सभी कोफ्ते इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसमें वन टेबल स्पून कसूरी मेथी जाएगी। तो इसको हमने रोस्ट नहीं किया है, साबुत ही इस तरह से हाथों से थोड़ा सा मसल कर इसमें ऐड कर दें।
मिक्स करेंगे। तो इस तरह से इसको मिक्स कर लें, बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं कोफ्ते, क्योंकि जो मटन के होते हैं वो थोड़े सॉफ्ट होते हैं, टूटने का डर रहता है। वैसे तो वो भी नहीं टूटते क्योंकि मैंने परफेक्ट बनाने का तरीका बताया है आपको। तो देखिए इस तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसमें आधा कप पानी ऐड कर दें क्योंकि कोफ्ते फुल कुक नहीं हुए हैं। अब इसको हमने ग्रेवी के साथ पकाना है, मिक्स कर लेंगे। रेसिपी पसंद आ रही है प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर नए हैं तो SCBRIBE भी ज़रूर कर लें क्योंकि ऐसे ही हमारी बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी आती रहती हैं। अब इसको कवर करेंगे, 10 मिनट लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, ऑयल देखिए सरफेस पर आ गया है और ग्रेवी को मिक्स करेंगे। देखिए बस ये पककर रेडी हो गई है। ये देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी इसी तरह की चाहिए क्योंकि बाद में ये ठंडा होता है तब ये थिक हो जाता है। अब एक मुट्ठी कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कर दें, अच्छे से मिक्स कर लें और बस फ्लेम को यहाँ पर बंद कर लें। ये सर्व करने के लिए एकदम रेडी हैं। तो देखिए इसका कलर बहुत अच्छा हो गया है। अब इसको सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी बने थे, बहुत ही लाजवाब, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेस्टोरेंट से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। घर में आप एकदम रेस्टोरेंट से भी बढ़िया बना सकते हैं, तो ज़रूर बनाइए घर पर, फिर हमें रेस्टोरेंट जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इसकी सॉफ्टनेस दिखाती हूँ, बहुत सॉफ्ट बने हैं। बस इसको हाथ लगाते इस तरह से एकदम टूटने लगेंगे। ये देखिए बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुए हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। जब भी आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।